हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे STATISTICAL ANALYSIS के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को। सबसे पहला आपका क्वेश्चन है, a qualitative characteristics is called. गुणात्मक विशेषता को हम किस नाम से जानते हैं? तो उसे जानते हैं हम एट्रीब्यूट के नाम से। हिंदी में इसको बोलते हैं गुण। और स्टेट्स के लिए मैं सजेस्ट करूंगी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस को पढ़िएगा, क्योंकि हिंदी बहुत ही ज़्यादा टफ है इसकी। नेक्स्ट है, if an attribute has two classes it is called. जब किसी एट्रीब्यूट में हम लोग नंबर ऑफ क्लासेस दो होते हैं उसमें और उसको डिवाइड किया जाता है तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं डाइकोटॉमी, और हिंदी में इसको बोलते हैं द्विभाजन। नेक्स्ट है, if an attribute has more than two classes it is called. अगर किसी एट्रीब्यूट में दो से अधिक क्लासेस हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं मैनफोल्ड क्ला-, क्लासिफिकेशन। इसको बोलते हैं हिंदी में बहुभाजन। हिंदी और इंग्लिश दोनों साथ साथ लेके चलिएगा। नेक्स्ट है, in case of consistent data no class frequency can be. जब डेटा आपका कंसिस्टेंट रहता है तो क्लास फ्रिक्वेंसी आपकी नहीं होगी, तो वो होता है आपका नेगेटिव। कभी भी आपकी क्लास फ्रिक्वेंसीज जब भी कंसिस्टेंट होंगे तो क्लास फ्रिक्वेंसी आपकी नेगेटिव नहीं होगी। नेक्स्ट है,
If A B is equal to A B divided by N then two attributes are. उस समय दोनों एट्रीब्यूट्स होते हैं इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र, अगर ए बी बराबर हो A B divided by N के। नेक्स्ट है, if two attributes A and B have perfect positive correlation the value of coefficient of correlation is equal to. अगर दो सहसंबंध, दो गुणों के मध्य सहसंबंध गुणांक सकारात्मक है तो सहसंबंध गुणांक का मूल्य कितना आएगा? तो वो होगा पॉजिटिव वन। वहीं पर अगर ये नेगेटिव रहता उनके बीच में संबंध तो वो आता नेगेटिव वन में, माइनस वन में। Next, if the class frequency alpha B is equal to zero the value of Q is equal to. तो जब अल्फा बी की वैल्यू ज़ीरो होगी तो उस समय क्यू की वैल्यू क्या आएगी? पॉजिटिव वन आएगी। अब उसको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे? इससे क्वेश्चन आपके अलग-अलग पूछ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि यही पूछे। तो फॉर्मूला होता है Q is equal to, याद करने का तरीका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। पहले पॉजिटिव पॉजिटिव को लिखिए, फिर नेगेटिव नेगेटिव को लिखिए, माइनस करिए पॉजिटिव नेगेटिव, नेगेटिव पॉजिटिव को, और डिवाइड हमको किससे करना है, जो ऊपर लिखा है वही, बस साइन आपका चेंज हो जाएगा। तो जो हमारे क्वेश्चन में पूछा है कि अल्फा बी की वैल्यू ज़ीरो है, अल्फा बी कहाँ दिया हुआ है, यहाँ पर। अगर ये ज़ीरो है तो ये पूरी की पूरी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, और यहाँ पर भी ये प-, पूरी की पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। बचा हमारे पास सिर्फ दो टर्म,
पॉजिटिव वाला और नेगेटिव वाला, ये दोनों मल्टीप्लाई मल्टीप्लिकेशन में है और नीचे भी वही बचा ए बी और अल्फ़ा बीटा, ये दोनों बचे। इन दोनों को जब हम लोग कट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव वन में। इसी टर्म को घुमा फिरा करके आपका कैसा भी पूछ सकता है कि इसमें से इसकी वैल्यू वन है या फिर इसकी वैल्यू टू है, तो बताइए पॉजिटिवली कोरिलेटेड है कि नेगेटिव है, पॉजिटिव आएगा वैल्यू कि नेगेटिव आएगा। इससे रिलेटेड मैंने एक क्वेश्चन अभी आपको दे रखा है, ये जस्ट नीचे। अगर फॉर्मूला समझ में आएगा तो आप इसको आसानी से कर सकते हैं। क्वेश्चन में बोला है कि if A B positive positive negative negative is greater than positive negative and negative positive, then A and B are said to be what, positively, negatively और इंडिपेंडेंट। तो फॉर्मूले में हमारे क्या था, ए बी और अल्फा बीटा, ये पहले आते हैं और माइनस क्या होता है आपका दूसरा वाला टर्म ए बी और अल्फा बी, ये होता है। यहाँ पर ए ये बीटा है और यहाँ पर ये बी है, यानी कि पॉजिटिव, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव, और डिवाइडेड किससे रहता है, यही रहता है, बस प्लस रहता है। तो अगर ये वाला साइन आपका बड़ा है तो हमारा जो आंसर आएगा वो किस में आएगा, पॉजिटिव में आएगा। मान लेते हैं कि जो पहला वाला पॉइंट था वो आपका 500 है, तो पीछे वाला क्या रहेगा आपका, उससे कम रहेगा, 400 मान लेते हैं। सॉल्व आप जब भी करेंगे तो क्या आएगा, जो भी आंसर आपका आएगा पॉइंट में भी आए तो वो भी पॉजिटिव में ही हमेशा आएगा, क्योंकि जिससे हमको माइनस करना है वो हमारा ज़्यादा है। उसी का रिवर्स कर देते हैं, ये हमारा ज़्यादा रहता है, यानी कि जो बैक साइड वाला आपका क्वेश्चन का सॉरी फॉर्मूले का वो जो वैल्यू है वो बड़ा है और जो फ्रंट साइड वाला है वो छोटा है। तो उस समय क्या होगा, ये 400 है और ये 500 है, सॉल्व करेंगे तो माइनस हंड्रेड आएगा और इसको हम लोग डिवाइड करें पॉइंट में भी आएगा तो वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। तो विद हेल्प ऑफ फार्मूला आप उसको थोड़ा सा अच्छे से समझ लीजिएगा कि कब पॉजिटिव हो रहा है कब नेगेटिव हो रहा है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए हुए हैं कि जब एक एट्रीब्यूट रहता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फर्स्ट ऑर्डर क्लास, जब दो एट्रीब्यूट रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे सेकंड ऑर्डर क्लास, और कभी भी दो एट्रीब्यूट के लिए हाईएस्ट ऑर्डर ही उसका सेकंड ऑर्डर होता है। और जब तीन एट्रीब्यूट आ जाएंगे तो क्या होगा, थर्ड ऑर्डर हाईएस्ट क्लास रहेगी। उसके बाद क्वेश्चन में आपके बहुत ज़्यादा ये पूछता है कि अल्टीमेट ऑर्डर बताइए कितना है, अगर दो एट्रीब्यूट दिए हुए हैं, तीन एट्रीब्यूट दिए हुए हैं तो कितना अल्टीमेट होगा, टोटल नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। तो फॉर्मूला एकदम सिंपल सा है कि जब अल्टीमेट ऑर्डर निकालना है तो two to the power N होगा, और जब टोटल फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो three to the power of N होगा। फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कब हम लोग कहेंगे पॉजिटिव एसोसिएशन है, कब कहेंगे नेगेटिव एसोसिएशन है? तो जब दोनों पॉजिटिव रहें या दोनों नेगेटिव रहें तो हम लोग उसको क्या कहेंगे, पॉजिटिव कहेंगे। दोनों पॉजिटिव या दोनों नेगेटिव, दोनों एक दूसरे के अपोजिट नहीं है, तो पॉजिटिव। और नेगेटिवली एसोसिएट का मतलब क्या है कि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है एक नेग-, ये भी है, एक नेगेटिव है, तो उस समय क्या होगा, वो नेगेटिवली एसोसिएटेड होंगे। ये, ये आपका पाँच या छः पॉइंट जितना भी होगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको एकदम अच्छे से लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट है which of the following is a branch of statistics. Branch कौन कौन सा है स्टैटिस्टिक्स का, तो वो डिस्क्रिप्टिव भी है और इन्फ्रेंशियल भी है, A and B both. Question number ten आपका, the coefficient of association of attribute lies between, ये कि-, किसके किसके बीच में लाई करता है, तो माइनस वन से लेकर के प्लस वन के बीच में ही लाई करता है। नेक्स्ट है for a three by three contingency table the number of cell is in the table is, ये होता है आपका nine, formula three multiplied by three. Next है the shape of chi square distribution is dependent upon, दो, अ, जो शेप होता है काई स्क्वायर का वो किसके किसके भी ऊपर आधारित होता है, तो वो उसके पैरामीटर पे, डिग्री ऑफ फ्रीडम और नंबर ऑफ सेल तीनों पे डिपेंडेंट होता है, यानी कि ऑल ऑफ the above. और काई स्क्वायर डिस्ट्रीब्यूशन में जो इसका एरिया होता है वो इक्वल टू वन होता है। नेक्स्ट है काई स्क्वायर रेंजेस फ्रॉम, जैसे आपका Association of attributes था वो किसके किसके बीच में लाई करता है, माइनस वन से प्लस वन, तो काई आपका कहाँ से करता है, जीरो से लेकर के इन्फिनिटी तक। नेक्स्ट है chi square test is used for, chi square test का हम लोग प्रयोग कहाँ कहाँ करते हैं, टेस्ट ऑफ इंडिपेंडेंस ये हम लोग करते हैं, test of goodness of fit इसके लिए भी करते हैं, और टेस्ट ऑफ होमोजेनिटी मतलब होता है सजातीयता, तो ये तीनों के लिए होता है, ऑल ऑफ द एबव होगा। क्वेश्चन आपका बन सकता है कि for test of goodness of fit what we use, तो जब भी test of goodness of fit की बात आती है तो वो यूज होता है काई स्क्वायर टेस्ट। नेक्स्ट है who used chi square test for the first time, chi square test को सबसे पहली बार यूज किया था हेलमर्ट ने उन्नीस सौ में, और उसको थोड़ा सा और डिस्कवर किया था बाद में कार्ल पियर्सन ने। तो अगर फॉर द फर्स्ट टाइम पूछता है तो हेलमर्ट होगा, और थोड़ा सा रीडिस्कवर किसने किया था या फिर उसको और डेवलप किसने किया था, तो कार्ल पियर्सन ने।
नेक्स्ट है आपका chi square test is a, chi square test कैसा टेस्ट है? तो वो नॉन पैरामेट्रिक है। नेक्स्ट है significance of test in chi square test is, chi square test में उसका सिग्निफिकेंस ऑफ टेस्ट कितना होता है? तो वो होता है पाँच परसेंट। एट्रीब्यूट में जो हम लोग सिंबल्स दिखाते हैं, ए बी सी हो गया या फिर अल्फ़ा बीटा गामा हो गया, तो उसे हम क्या नाम देते हैं? तो उसे नाम देते हैं संकेतन, नोटेशन। नेक्स्ट है which of the following values is used as a summary measure for a sample such as sample mean. जब हम लोग सैंपल के लिए जो वैल्यूज़ काउंट आउट करते हैं, कैलकुलेट करते हैं, सेंट्रल मीन हो गया, सेंट्रल टेंडेंसी हो गया, मीन मोड मीडियन हो गया, स्टैंडर्ड डेविएशन हो गया, तो उसे क्या नाम दिया जाता है? उसे हम लोग नाम देते हैं सैंपल स्टैटिस्टिक्स। अगर यही क्वेश्चन में बोला रहता कि जब पॉपुलेशन का सेंट्रल टेंडेंसी निकालते हैं, पॉपुलेशन का मीन मोड मीडियन निकालते हैं, तो उसे क्या नाम देते हैं? उसे हम लोग देते हैं नाम पैरामीटर का। सैंपल है तो स्टैटिस्टिक्स, पॉपुलेशन है तो पैरामीटर। नेक्स्ट है when the mean of number is twenty the mean of sampling distribution, तो ये दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। नंबर ऑफ मीन और sorry mean of a number अगर बीस दिया हुआ है तो आपका सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन का मीन कितना होगा? बीस के बराबर ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है if the probability of hitting an object is zero point eight find the variance. अगर किसी ऑब्जेक्ट को हिट करने का चांस कितना है, ज़ीरो दशमलव आठ है, तो वेरिएंस क्या होगा? तो वेरिएंस का फॉर्मूला है आपका पी और क्यू। अब बात आती है क्यू क्या होता है, तो जो प्रोबेबिलिटी होता है उसकी वैल्यू हमेशा इक्वल टू वन होती है, P is equal to one. हमारे पास सक्सेस कितना है, ज़ीरो पॉइंट एट है, तो अगर एक में से ज़ीरो दशमलव आठ माइनस कर दें तो फेलियर की वैल्यू आ जाएगी। फेलियर हमारा कितना हुआ, ज़ीरो पॉइंट टू। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आप कर दीजिए तो आंसर क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट वन एट, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है who gave the concept of binomial distribution. Binomial distribution किसने दिया था? तो ये दिया था जेम्स बर्नौली ने। कार्ल गॉस ने कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन दिया था? तो वो दिया था नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। इसीलिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का को हम लोग कहते हैं गॉसियन अप्रोच। और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को सबसे पहली बार किसने दिया था? तो वो दिया था मोवेर ने।
नेक्स्ट है mean for binomial distribution. Binomial distribution में मीन की वैल्यू क्या होती है? तो वो होती है n multiplied by P. N मतलब होता है नंबर, टोटल नंबर, और पी का मतलब होता है सक्सेस। और एन पी क्यू का मतलब क्या है? इसका मतलब होता है वेरियांस, और अंडर रूट एन पी का, एन पी क्यू का मतलब होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। I hope सारी चीज़ें समझ में आई हों। फॉर्मूला है वो याद कर लीजिएगा। When the happening of an event is very rare, what we use? जब किसी इवेंट के, किसी घटना के घट, घटित होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं तो हम लोग कौन से टेस्ट को यूज़ करते हैं? तो उस समय हम यूज़ करते हैं पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को। जैसे आपके पास एक किलो चावल है, उसमें से आप फाइंड आउट कर रहे हैं कि कितने कंकड़ पत्थर हैं, तो जो चांसेस हैं उसके पता नहीं कितने लाख चावल हैं, उसमें से दो चार पाँच कंकड़ पत्थर निकलेगा, तो उस समय हम लोग किसको यूज़ करते हैं? पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन को। Mean for Poisson distribution is, Poisson distribution में मीन की वैल्यू क्या होती है? तो वो होता है एम, और एम और आपका वेरियांस दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं, तो चाहे आपका वी पूछे चाहे एम पूछे, दोनों की वैल्यू क्या होगी? एम ही होगी। और आपको पता होगा कि जो वेरियांस होता है अगर उसका अंडर रूट कर दिया जाए तो क्या आता है? स्टैंडर्ड डेविएशन आता है। तो standard deviation of Poisson distribution क्या होगा? Under root M. Next है which of the following is not related with normal distribution. कौन सा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड नहीं है? It came into existence in 1733 by Moivre, ये करेक्ट है, इसका एग्जिस्टेंस 1733 में हुआ है, पहली बार मोवेर ने ही इसको लाया था। इसको गॉसियन अप्रोच के नाम से भी जानते हैं क्योंकि कार्ल गॉस ने इसको थोड़ा सा रीडिस्कवर किया था। नेक्स्ट है it is perfectly symmetrical and asymptotic to baseline, ये भी इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है क्योंकि जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो आपका बेल शेप्ड होता है, और ये असिम्प्टोटिक का मतलब क्या है कि एक्स एक्सिस को, ये जो लाइन है इसको ये टच नहीं करता है, जो इसके दोनों बेल्स हैं वो उसको टच, सॉरी इसको टेल बोलते हैं, वो दोनों टेल उसको टच नहीं करती हैं, तो वो अब असिम्प्टोटिक टू बेस लाइन भी होता है, ऑल ऑफ द एबव होगा। नेक्स्ट है in normal distribution mode is, जब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो मोड सिर्फ एक आता है यानी कि यूनिमॉडल। और एक और फीचर होता है X bar is equal to M is equal to Z, यानी कि मीन मोड मीडियन तीनों बराबर होते हैं। और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अभी आपने एक फीचर पढ़ा कि ये क्या होते हैं, इनके अंदर विषमता बिल्कुल नहीं पाई जाती है, परफेक्टली सिमेट्रिकल होते हैं ये।
नेक्स्ट है which of the following is correct, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? Binomial distribution is symmetrical and asymmetrical both, ये करेक्ट है कि वो सिमेट्रिकल भी हो सकता है, यानी कि विषमता नहीं भी हो सकती है और हो भी सकती है। और Poisson distribution is positively skewed, ये भी सही है कि जब भी पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन आप निकालेंगे तो उसमें एक्स बार हमेशा जेड से बड़ा ही होगा, इसलिए पॉजिटिवली स्क्यूड है। और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में अभी पढ़ा था कि सिमेट्री होता है, इनके बीच में बिल्कुल भी विषमता नहीं पाई जाती है। All of the above is correct. Next है, in normal distribution quartile deviation is of standard deviation. Normal distribution में six Q D, five M D और फोर एस डी, ये एकदम सीक्वेंस से आप याद कर लीजिएगा, six five four, Q D, M D और एस डी। यहाँ पे पूछा क्या है कि क्वार्टाइल डेविएशन स्टैंडर्ड डेविएशन का कितना है, तो सिक्स क्यू डी है आपका और फोर क्या है, एस डी है। हमको क्यू डी निकालना है, क्यू डी तो ये फोर बाई सिक्स हो जाएगा, एस डी डिवाइड करिए तो टू बाई थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन आपका इसको थोड़ा ही यही फॉर्मूला सेम है आपका सिक्स फाइव फोर, इसी को घुमा फिरा के पूछ सकता है कि मीन डेविएशन कितना आएगा आपका, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आएगा, क्वार्टाइल डेविएशन कितना आएगा, किसके आधार पर, वो आप उसके अकॉर्डिंग निकाल लीजिएगा। नेक्स्ट है, in normal distribution which of the following is not correct regarding area. क्षेत्रफल के आधार पर ये कौन सा इसमें से सही नहीं है, तो क्षेत्रफल में आपका अगर X bar plus minus one S D है तो उसका एरिया कितना होता है 68.26। अगर वही 2 हो जाता है तो 95.45 और 3 होता है तो 99.73। All of the above is correct. ये याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन आपका बन सकता है कि X bar plus minus one S D है तो बताइए एरिया कितना होगा, तो 68.26, 2 है तो 95 और 3 है तो 99.73। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये फॉर्मूले के बेस पे है, ऊपर जो हम लोग फैक्ट पढ़े थे उसी के आधार पर बिल्कुल भी। Total number of frequency for three attribute, total number of frequency पूछा है तो फॉर्मूला क्या होता है, three to the power N. हमारे पास कितने एट्रीब्यूट हैं, तीन एट्रीब्यूट हैं, three multiplied by three multiplied by three, answer क्या होगा आपका 27। नेक्स्ट है total number of ultimate classes for three attribute. Ultimate class का फॉर्मूला क्या है, two to the power N. कितने एट्रीब्यूट हैं, थ्री हैं, तो two multiplied by two multiplied by two, answer कितना आएगा आपका, एट आएगा।
नेक्स्ट है total number of frequency for two attribute. Two attribute के लिए कितने होंगे total frequency? Question number thirty three का आंसर आप बताएंगे एंड क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का भी आंसर आप बताएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है which of the following is called as zero order class. निम्नलिखित में से किसे हम लोग जीरो आधा सॉरी जीरो वर्ग कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? टोटल पॉपुलेशन जो एन होता है उसे हम लोग शून्य वर्ग के नाम से जानते हैं। फर्स्ट ऑर्डर किसे कहते हैं? जिसमें एक एट्रीब्यूट हो। सेकंड ऑर्डर किसे कहते हैं? जिसमें दो एट्रीब्यूट हो। और थर्ड ऑर्डर की सॉरी अल्टीमेट किसे कहते हैं? अल्टीमेट मतलब होता है जब हम लोग sorry two to the power n करके वैल्यू निकालते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हों। किसी क्वेश्चन से रिलेटेड डाउट होगा तो वो पूछ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री और क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर सॉल्व करके आंसर ज़रूर दीजिएगा। फॉर्मूले के बेस पर ही आपको निकालना है। और एक बात, बहुत ज़्यादा किसी पे डिपेंडेंट नहीं होते हैं। धन्यवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, थर्टी थ्री और थर्टी फोर दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप लोग देंगे। थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर है which of the following is called a zero order class. Zero order class किसे कहते हैं? तो वो हम लोग कहते हैं एन को। जब एक एट्रीब्यूट होता है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑर्डर। जब दो एट्रीब्यूट होता है तो सेकेंड ऑर्डर कहते हैं। और अल्टीमेट ऑर्डर क्या होता है? अगर टू टू दी पावर हम लोग एन करते हैं तो वो अल्टीमेट ऑर्डर होता है। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हों। अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होगा तो पूछ लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।